Namaskar Doston, एक तरफ देश के प्रधानमंत्री narendra modi हैं जो मॉस्को जा रहे हैं, दूसरी तरफ नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi हैं जो Manipur दौरे पर जा रहे हैं। दोनों की प्राथमिकताएं अलग-अलग हैं। प्रधानमंत्री की प्राथमिकता विदेशी दौरा है, तो वहीं नेता प्रतिपक्ष की प्राथमिकता महीनों से हिंसा की आग में झुलस रहे Manipur के लोगों से मिलकर उनकी समस्याओं को सुनना है। अब लोगों का कहना है कि जो काम देश के प्रधानमंत्री को करना चाहिए था, Manipur जाना चाहिए था, लोगों की समस्याओं को सुनना चाहिए था, वो देश के नेता प्रतिपक्ष होकर Rahul Gandhi को करना पड़ रहा है। आपको बता दें कि Manipur में 14 महीनों से हिंसा जारी है, लेकिन प्रधानमंत्री ने एक बार Manipur की तरफ रुख तक नहीं किया है। दूसरी तरफ नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi हैं जो तीसरी बार Manipur दौरे पर गए हैं। भारी बारिश के बीच में भी Rahul Gandhi हिंसा पीड़ितों से मिलने के लिए पहुंचे। अ, राहत कैंप में वो इस तस्वीर में आप देख सकते हैं किस तरीके से लोगों से बात करते हुए नजर आ रहे हैं। ये तमाम तस्वीरें जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये Manipur से आई हैं। इससे पहले वो असम में बाढ़ पीड़ितों से मिलने राहत शिविर में गए थे। उससे 2 दिन पहले वो गुजरात में हिंसा पीड़ितों से मिले और उससे भी पहले हाथरस में भगदड़ में मारे गए लोगों के जो परिवार थे, अ, पीड़ित परिवार, उनसे भी मिले थे। लेकिन इस बीच प्रधानमंत्री कहीं नहीं दिखाई दिए। प्रधानमंत्री का इंटरनेशनल टूर लगातार चल रहा है। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के समर्थक, आपको याद होगा, चुनाव से पहले ये दावा किया करते थे, गोदी मीडिया भी ये दावा किया करता था और उनको ट्रोल किया जाता था कि चुनाव खत्म होते ही Rahul Gandhi छुट्टियां मनाने विदेश निकल जाएंगे। लेकिन Rahul Gandhi तो देश में रहकर देश के लोगों से मिल रहे हैं। लेकिन तीसरी बार प्रधानमंत्री का कार्यकाल संभालने के तुरंत बाद ही Modi इटली निकल गए थे। संसद में भी नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi ने जब नीट और Manipur के मुद्दे, अ, पर बहस करने की मांग की थी, पूरा विपक्ष, अ, Manipur पर बात करने के लिए, अ, हंगामा कर रहा था, तब भी प्रधानमंत्री ने मुद्दे को पलट कर रख दिया था और ये कह दिया था कि Rahul Gandhi ने तो हिंदुओं को हिंसक कह दिया। फिर ना तो नीट पर बहस हुई और ना ही Manipur पर। और अब तो प्रधानमंत्री देश में ही नहीं है, Manipur पर बात करना तो बहुत दूर की बात है। इस पर congress नेता जयराम रमेश ने कहा है कि गैर जैविक प्रधानमंत्री को हिंसा प्रभावित Manipur का कुछ घंटों के लिए भी दौरा करने का समय नहीं मिला है, जबकि लोकसभा में विपक्ष के नेता Rahul Gandhi की पूर्वोत्तर राज्य की, अ, यात्रा एक साल से अधिक समय में उनकी तीसरी यात्रा होगी। दोस्तों, जयराम रमेश ने आज एक्स पर एक ट्वीट भी किया जिसमें वो कहते हैं कि आज गैर जैविक प्रधानमंत्री मॉस्को जा रहे हैं, जबकि लोकसभा में विपक्ष के नेता असम और Manipur जा रहे हैं। बेशक गैर जैविक प्रधानमंत्री के ढोल पीटने वालों ने दावा किया है कि उन्होंने रूस यूक्रेन युद्ध को कुछ समय के लिए रुकवा दिया है। राज्य में बढ़ती हिंसा के 14 महीने बाद भी Manipur का दौरा न करने के लिए प्रधानमंत्री Modi पर निशाना साधते हुए जयराम रमेश ने कहा है कि संभवतः मॉस्को की ये यात्रा और भी विचित्र दावों को जन्म देगी। 14 महीनों पहले राज्य में हुई विस्फोट के बाद से ये Rahul Gandhi की Manipur की तीसरी यात्रा है।
जयराम रमेश आगे कहते हैं कि गैर जैविक प्रधानमंत्री को 3 मई 2023 को गंभीर घटना के उभरने के बाद कुछ घंटों के लिए भी Manipur जाने का समय नहीं मिला और ना ही उनकी इच्छा थी। उन्होंने राज्य के सीएम और विधायकों और सांसदों सहित राज्य के अन्य राजनीतिक नेताओं से भी मुलाकात नहीं की है। यानी जयराम रमेश साफ तौर पर यह कह रहे हैं कि प्रधानमंत्री ने Manipur के मुद्दे पर अब तक कोई एक्शन नहीं लिया। देखा गया है पिछले दिनों किस तरीके से Manipur के मुद्दे पर उल्टा नेहरू और congress पर ही निशाना साधने की कोशिश की गई। Manipur में इतनी हिंसा हो गई, लेकिन उससे भी आ, सिर्फ एक दूसरे पर आरोप ही मढ़ा जा रहा है। भारतीय जनता पार्टी Manipur पर कुछ भी करने के बजाय, कोई भी एक्शन लेने के बजाय लगातार विपक्ष पर और नेहरू पर आरोप लगा रही है। अब इस पर सोशल मीडिया की जनता क्या कुछ कह रही है वो भी हम आपको बता देते हैं। देखिए, इस पर congress की नेता हैं Rahul Gandhi की बहन प्रियंका गांधी, उन्होंने भी TWITTER पर एक ट्वीट किया है और लिखा है, नेता प्रतिपक्ष Rahul Gandhi ने आज Manipur में हिंसा पीड़ितों से मुलाकात कर उन्हें संतावना और हिम्मत दी। Manipur एक साल से ज्यादा समय से हिंसाग्रस्त है, सैकड़ों लोगों ने जान गंवाई, हजारों लोग राहत कैंप में रह रहे हैं, लेकिन केंद्र की भाजपा सरकार ने शांति बहाली के लिए न तो कोई सकारात्मक पहल की, न ही प्रधानमंत्री ने Manipur का दौरा किया। Manipur में अशांति फैलने के बाद से ये Rahul Gandhi का तीसरा दौरा है। उन्होंने शांति और प्रेम के संदेश के साथ प्रदेश की जनता को भरोसा दिलाया है कि हम हर हाल में उनके साथ हैं। इसके अलावा congress के नेता श्रीनिवास बीवी ने भी ट्वीट किया है वीडियो और लिखा है कि Manipur मैं हूं ना। सुरेंद्र राजपूत लिखते हैं कि Modi जी रूस और ऑस्ट्रेलिया जा रहे हैं, Rahul Gandhi जी असम और Manipur, अपनी अपनी प्राथमिकता है। असम में राहत शिविरों में पीड़ितों से मुलाकात करने पहुंचे हैं नेता प्रतिपक्ष श्री Rahul Gandhi जी। इसके अलावा कृष्णकांत लिखते हैं कि Rahul Gandhi सुबह Manipur के लिए निकले, फ्लाइट से असम पहुंचे और वहां राहत कैंप में रह रहे पीड़ितों से मुलाकात की। यहां से वो Manipur जाएंगे और वहां के हिंसा पीड़ितों से मिलेंगे। Rahul Gandhi हर दिन सैकड़ों लोगों से मिल रहे हैं। जब अंबानी उनके घर शादी का न्योता देने आए और उसके ठीक पहले राहुल निकल गए। जब अंबानी उनके घर थे, राहुल मजदूरों के साथ कन्नी बंसुला आजमा रहे थे। चुनाव में कुछ सुपारी पत्रकार अफवाह फैला रहे थे कि जैसे चुनाव खत्म होगा राहुल छुट्टी पर चले जाएंगे, वो सब कहाँ हैं आजकल। इसके अलावा रणविजय सिंह का ट्वीट देखिए, लिखा है आज की दो तस्वीरें, Modi गए रूस, राहुल गए Manipur. इसके अलावा अभिषेक आनंद जर्नलिस्ट ने एक वीडियो शेयर करके लिखा है कि Rahul Gandhi I love you so much, ये Manipur की महिलाओं के शब्द हैं। राहुल आज Manipur पहुंच गए हैं और कुकी और मैतेई दोनों समुदाय के कैंप में जाकर पीड़ित परिवारों से मुलाकात कर रहे हैं। ये जो वीडियो शेयर की है इसे भी आप देख लीजिए। तो दोस्तों, Rahul Gandhi न सिर्फ कुकी बल्कि मैतेई समुदाय, हर समुदाय से मुलाकात कर रहे हैं, तमाम लोगों से मुलाकात कर रहे हैं, एक के बाद एक जनता से मुलाकात कर रहे हैं, जनता को मुद्दों को समझ रहे हैं। लेकिन प्रधानमंत्री इस दौरान देश के तमाम मुद्दों को छोड़कर विदेशी दौरों पर हैं। इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।